हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आज फिर मैं एक नई औषधि लेकर आई हूँ आपसे, जो बहुत ही दिव्य औषधि है, जिसके गुण सुनकर आप एकदम चौंक जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद औषधि है। दोस्तों, ये पौधा जो आप देख रहे हैं, ये अक्सर आपको खेत खलियानों, रोडों के किनारे, तालाबों में किनारे झाड़ी नुमा पौधा ये आपको देखने को मिल जाएगा। ये ज़्यादातर आपको बरसात के दिनों में ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, मैं इसी रास्ते से निकल रही थी तो मेरी नज़र इस झाड़ीनुमा पौधे पर पड़ी, तो मैंने देखा अरे ये तो एक दिव्य औषधि के रूप में यूज़ करने वाली औषधि है, तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद औषधि है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको इसके गुण से परिचित कराएं और इसका नाम आपसे बताएं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से पौधा मिलता है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो मुश्किल से मिलता है। तो मेरी नज़र पड़ी तो वैसे ही मैंने कहा क्यों ना मैं आपसे इन सारी इसके जो गुण हैं उसे शेयर कर दूं। तो इस वीडियो में आप इसे देख लीजिए और पहचान लीजिए। तो इस तरीके से इसकी पत्तियां होती हैं, इसका फल होता है। ये एक झाड़ी नुमा पौधा होता है, इसके फल इस तरीके से गुंबज नुमा होते हैं, इसमें छोटे-छोटे इसके बीज होते हैं। तो इस तरीके से अगर आप इसे देख लेते हैं, पहचान लेते हैं, तो आपको इसे ध्यान से आप इस वीडियो में देखें तो आपको इसके जो प्रयोग करने में है बहुत ही आसानी हो जाएगी, आप बहुत ही आसानी से इसे प्रयोग भी कर पाएंगे। तो ये आपको कहीं भी मिल जाए तो आप इसका प्रयोग करके, इसको यूज़ करके आप अपनी कई सारी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं, उन्हें ख़त्म कर सकते हैं, वो भी जड़ से। तो फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके गुण और इसकी जो इसके फ़ायदे हैं उनके बारे में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि औषधि में चौंसठ औषधियों का नाम आता है, दिव्य औषधियों का। उनमें से इसका भी नाम आता है, उनमें से ये एक औषधि भी है। तो उनमें से एक नाम आता है, ये है द्रोणपुष्पी। जी हाँ, कुछ लोग जानते भी होंगे और समझ भी गए होंगे। द्रोणपुष्पी ये एक बहुत ही दिव्य, महत्वपूर्ण, शक्तिशाली औषधि है। इसको गांव घरों में जो है गुमा के नाम से भी लोग पुकारते हैं। इसके अलग-अलग तरीके से अलग-अलग नाम हैं और इसे, इसकी एक खासियत है कि आप इसकी पत्ती को अगर जो है ले कर के हाथ में रगड़ देते हैं तो इसकी स्मेल जो है वो बिल्कुल तुलसी की पत्ती सी महकती है, तुलसी की पत्ती सी ही आती है। और इसके पत्ते देखने में बिल्कुल तुलसी जैसे ही होते हैं। देखने में भी ये एकदम तुलसी की जैसी लगती है, लेकिन इसके फल और इसकी जो इसमें फल निकलता है बस वो अलग होता है, उसे देखने से ये थोड़ी सी अलग लग जाती है, लेकिन इसकी पत्तियां आप देखेंगे, गौर करेंगे तो बिल्कुल तुलसी जैसी ही लगती हैं, बस थोड़ी सी फल में इसके डिफरेंट है।
करीब करीब उसके जैसा ही दिखता है। तो ये आप द्रोणपुष्पी देख रहे हैं ना, इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और ये इसका जो स्वाद है बहुत कड़वा होता है। बहुत ज़्यादा आप इसको ज़ुबान पे रखेंगे तो बहुत ज़्यादा कड़वाता भी है। इसकी कई प्रजाति पाई जाती हैं हमारे प्रांत में, जैसे इसको हिंदी में गोया, मोरापाती, दुर्पी के नाम से भी जाना जाता है। राजस्थान में ऊरा पत्ता, पंजाबी में सतनाम के से जाना जाता है और इसे मराठी में पुम्बा के नाम से भी जाना जाता है। बंगाली में गलगसे कहते हैं, इंग्लिश में इसे खम्बे कहते हैं। इंग्लिश नाम है ल्यूकस थम्सो। अगर स्वाद की बात करें तो मधुर, कड़वी, उष्ण और सुसर होती है। वनस्पति नास, पित्त वाशक होती है, कफ को मिटाती है, दिमाग को तेज करने वाली, बुद्धि को बढ़ाने वाली और रुचि को भी बढ़ाती है, कृमि को बढ़ाती है। और इसके पंचांग होते हैं ना, ये भाग जो होते हैं जैसे कि जड़, तना, फूल, फल, पत्ते, बीज इत्यादि। रेचक और उत्तेजित प्रवृत्ति का होता है। दोस्तों, शरीर पे अगर किसी भी प्रकार की सूजन हो जाती है तो उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है, फ़ायदेमंद होता है। किसी की श्वास नली में अगर सूजन हो गई हो या फिर उसे श्वास नली में दिक्कत हो तो उसमें भी ये बहुत ही गुणकारी, लाभकारी, महत्वपूर्ण औषधि है। तो ये कामला रोग को भी मिटाती है। इतना ही नहीं दोस्तों, ये त्वचा रोग के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद औषधि है। जैसे दांत, खाज, खुजली, फोड़े, फुंसी, एक्जाइमा या फिर आपकी स्किन पे छोटे छोटे दाने हो जाना, इन सब के लिए फिर आपकी स्किन पे दांत, खाज, खुजली हो जाती है, सफ़ेद दाग, किसी भी प्रकार की स्किन की आपकी अगर परेशानी है तो उसके लिए ये एक बहुत ही गुणकारी, महत्वपूर्ण, फ़ायदेमंद, दिव्य औषधि मानी गई है। तो चलिए इसके फ़ायदों के बारे में जान लेते हैं, इसके गुणों के बारे में जान लेते हैं, साथ ही साथ इसकी कितनी मात्रा लेनी है, इसके उपयोग क्या-क्या हैं, ये कौन सी बीमारी में किस तरीके से इसे इस्तेमाल करना है, ये सारी डिटेल विस्तार से चलिए जानते हैं इसके बारे में। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, तो पूरा वीडियो इन तक ज़रूर देखें क्योंकि ये आपको ज़रूर लाभ दे लेगी, तो इसलिए इस वीडियो को इन तक ज़रूर देखें। और साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपके लाइक से हमें कोई पैसे नहीं मिलते, बल्कि हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है, जिससे मैं और भी ज़्यादा औषधि आपके लिए ढूंढ कर आपसे शेयर करती हूँ, जो आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि अगर किसी को भी सर दर्द की समस्या है तो, तो कभी-कभी किसी का हाफ सर दर्द होने लगता है और कभी-कभी पूरा सर दर्द होता है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छी दवा है, बहुत ही अच्छी औषधि है।
उस प्रॉब्लम में आपको इसकी सारी पत्तियाँ, जितनी पत्तियाँ आपको दिख रही हों, और इन्हें पीस लीजिए, चटनी बना लीजिए घर ला के इन्हें अच्छे से साफ़ करिए, सादे पानी से धोइए, उसके बाद इन्हें चटनी बना करके पेस्ट बनाना है और अपने उस जगह पे लगाना है जहाँ आपका हाफ़ सर दर्द हो रहा है या पूरा सर दर्द हो रहा है। आपको 10 से 15 मिनट में बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। साथ इस आप एक और उपाय कर सकते हैं कि इन पत्तियों का रस निकालें और अपनी नाक में दो दो बूंद डाल सकते हैं। इससे भी आपके सर दर्द ठीक हो जाता है। साथ ही जिन लोगों को माइग्रेन होता है, हाफ़ सर दर्द होता है या पीछे का बैक पोर्शन दर्द होता है, उसमें बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। साथ ही साथ ये पेट की प्रॉब्लम यानी कि पेट से जुड़ी समस्याओं को भी ख़त्म करता है। इसके पत्ते आप देख रहे हैं ना, आज भी लोग गाँव घरों में, कहीं पुराने इलाकों में तोड़ तोड़ कर इसे साग बनाते हैं और रोटी के साथ खाते हैं, चावल के साथ खाते हैं, क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं इसको खाने से। तो इसलिए इसकी पत्तियों को बना बना के साग के रूप में भी लोग इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं जो आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो चलिए दोस्तों, अब आगे चलते हैं, औषधि गुणों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, आज के समय में लाइफ में इतनी भाग दौड़ है, ज़िंदगी में इतनी भाग दौड़ है, इतने काम हैं, या उन लोगों को खाने पीने को सही से नहीं मिलता है या नहीं खाते हैं, जिसकी वजह से लाइफ स्टाइल काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुका है। शुद्ध खाना नहीं खाने की वजह से पेट की समस्या हर किसी को हो जाती है। कुछ रहता है, किसी को सर दर्द की समस्या, किसी को पेट की समस्या, किसी को गैस की समस्या, तो किसी को कब्ज़ की समस्या, किसी ना किसी को कुछ ना कुछ समस्या ज़रूर रहती है। तो ऐसी बहुत सी समस्याएँ हैं जो हर किसी हर किसी में होती हैं। तो दोस्तों, इसका इलाज मैं बताती हूँ आपको। इसे पत्तियों को तोड़ लें, धो लें और इसका साग बना करके खाते हैं तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। कभी-कभी पेट में कीड़े हो जाते हैं और पेट में जब कीड़े हो जाते हैं, वैसे तो आप देखेंगे छोटे बच्चों को ज़्यादा कीड़े होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, बड़ों के पेट में भी कीड़े हो जाते हैं। तो उसमें सबसे अच्छी ये फ़ायदेमंद औषधि है। तो इसे क्या करना है, इसके पूरे पंचांग को लेकर इसे अच्छे से वॉश कर लें, धुल लें। धुलने के बाद इन पंच भागों को, इन पंच तत्वों को अच्छे से पीस कर इसका जूस, इसका रस निकाल लें और करीब आधा कप निकालें उस रस को, और रात में इसे खाने के बाद इसका सेवन करें। सेवन करने से आप देखेंगे सुबह में इसे, इसको मल के थ्रू पेट के जमे हुए कीड़ों को बाहर निकाल देता है। साथ ही साथ ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, पेट से जुड़ी हर समस्याओं का समाधान करता है। तो ये ईज़िली मल के थ्रू, मल के द्वारा, मल के साथ कीड़ों को बाहर करता है। तो आपको इसी तरीके से सेवन करना है, लेकिन लगातार तीन दिन करना है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, यकीन मानिए आप सब लोग कि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है आपके पेट के लिए, तो रामबाण है। तो इसका इस्तेमाल इसी तरीके से करना है।
अगर किसी को दोस्तों कामला रोग हो गया है तो कामला रोग के लिए आप इसकी पत्तियों को तोड़ लाएं और नाक में दो दो बूंद सेवन करें, रोज़ाना इसे सेवन करें। इससे आप देखेंगे कामला रोग आपका जड़ से ख़त्म हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, क्योंकि ये एक दिव्य औषधि उसके लिए रामबाण का काम करती है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसे इसी तरीके से इस्तेमाल करना है। फिर आप इसे ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका पेस्ट बना करके शहद के साथ लें, तब भी आपके कामला रोग में बहुत जल्दी फ़ायदा मिल जाता है। तो इसका इसी तरीके से आपको इस्तेमाल करना है। इसका एक और उपयोग है, इसके रस को निकाल लें और करीब 10 एम एल रस में थोड़ी सी काली मिर्च, सेंधा नमक मिलाएं और उसका सेवन करें। इससे आपके रोग में बहुत जल्दी आपको फ़ायदा मिल जाएगा। आंवला रोग के साथ साथ पांडु रोग को भी ख़त्म कर देता है। इसके साथ ही साथ ये डायबिटीज़ में भी बहुत अच्छा काम करता है। तो फ्रेंड्स, डायबिटीज़ में इस तरीके से फ़ायदा करता है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं, हर घर में करीब करीब हर घर में बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं जिनको डायबिटीज़ हो गई। आजकल तो यंग भी देखने को मिल रहा है, डायबिटीज़ हो जाती है। तो उसमें आपको इसी तरीके से रस को आधा कप निकाल लेना है, उसमें थोड़ी सी काली मिर्च, सेंधा नमक लेकर के इसका सेवन लगातार दस दिनों तक करना है। इसको आपको मात्रा 10 एम एल लेना है, उसमें थोड़ी काली मिर्च, सेंधा नमक और सुबह खाली पेट कंटिन्यू लेना है। अगर आप 10 दिन तक लेते हैं तो आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल रहेगी। अगर आप कंटिन्यू रखते हैं तो डायबिटीज़ की प्रॉब्लम आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसको आपको आधा किलो के करीब ले आना है और इसे इसका आपको काढ़ा बनाना है। उसमें काली मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा नमक डाल करके अगर आप इसका रोज़ाना सेवन करते हैं, कहीं जैसे जोड़ों का दर्द या सूजन है, उन सब में आपको बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। इसके साथ साथ ही आप इसका क्वैद बनावें, जैसे कि काढ़ा बनाएं, साथ ही साथ इसे पीस कर इसका रस निकालें, उसे काढ़ा बनाएं और उसमें पिपली पिपली की पौधा उसमें डाल दें और उसे उबाल लें। उसका काढ़ा पीने से आपकी कोहनी का दर्द, घुटनों का, कहीं भी किसी प्रकार की दर्द हो तो वो आपकी बहुत ही जल्दी उसमें राहत मिल जाती है, बहुत जल्दी ठीक करता है। नाक के साथ साथ आप कान में भी डालें और इतना ज़रूर ध्यान में रखें कि इसकी दो दो बूंद डालें और तुरंत आसपास कहीं डॉक्टर देखें और उन, उन तक ज़रूर पहुंचाएं उस इंसान को। और इस ये ना ये सांप के विष को कम करता है, बिच्छू के विष को कम करता है, लेकिन आप इसका डॉक्टर के पास ज़रूर ले जाएं। तो ये थे शंखपुष्पी के फ़ायदे जो कि आपने सुन लिए और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ध्यान से ही सुने होंगे। तो ये था आज का वीडियो। I hope कि आज की औषधिपूर्ण जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। तो पसंद आई है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और इसे और लोगों को ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये एक औषधि है जो हर किसी तक पहुँचे और इसकी जानकारी सबको मिल सके, ताकि इसका इस्तेमाल जब लोगों को दिख जाए आसानी से तो ये उसका इस्तेमाल कर सकें। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई औषधिपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।